News18 India.
बड़ी खबर आई बंगाल से। sandeshkhali मामले में आरोपी शाहजहां शेख को TMC से 6 साल के लिए सस्पेंड कर दिया गया। शाहजहां शेख को सुबह उत्तर 24 परगना के मिनाखा से गिरफ्तार किया गया। इसके बाद उन्हें बसीरहाट कोर्ट में पेश किया गया और अदालत ने उन्हें 10 दिन की न्यायिक हिरासत में भेज दिया। इसके बाद खबर आई कि TMC ने शाहजहां शेख को 6 साल के लिए पार्टी से सस्पेंड कर दिया। sandeshkhali में ईडी की टीम पर हमले के 50 से ज्यादा दिन बीतने के बाद शाहजहां शेख की गिरफ्तारी हुई। इसके बाद उन्हें पेशी के लिए कोर्ट ले जाया गया। लेकिन पेशी के दौरान शाहजहां शेख की बॉडी लैंग्वेज चर्चा में आ गई, क्योंकि पुलिस के आगे चलते हुए शाहजहां शेख आत्मविश्वास से भरे दिखे। उन्हें देखकर लगा ही नहीं कि पुलिस को 50 से ज्यादा दिनों से उनकी तलाश थी, क्योंकि उन पर ईडी की टीम पर हमले और आदिवासी समुदाय के लोगों के शोषण का आरोप लगा और इन आरोपों पर मचे हंगामे के बीच शाहजहां शेख अपने पुराने तेवरों में नजर आए। यही नहीं, बसिरहाट कोर्ट से निकलने के बाद भी उनके वही तेवर दिखे। कोर्ट से निकलने पर किसी पुलिस वाले ने उनका हाथ नहीं पकड़ा और शाहजहां शेख तेजी से कोर्ट से निकले और बड़े आराम से पुलिस की गाड़ी में जाकर बैठ गए। इसके बाद उन्हें कोलकाता में पुलिस मुख्यालय लाया गया। यानी गिरफ्तारी के बाद जब जब शाहजहां शेख नजर आए वो आत्मविश्वास से भरे दिखे। शाहजहां शेख को 5 जनवरी को ईडी पर हुए हमले के मामले में गिरफ्तार किया गया। लेकिन जैसे ही sandeshkhali के लोगों को यह खबर मिली, उन्होंने जश्न मनाना शुरू कर दिया, क्योंकि sandeshkhali के आदिवासी समुदाय के लोगों ने शाहजहां शेख और उनके करीबियों पर उनकी जमीन हड़पने का आरोप लगाया था। यही नहीं, sandeshkhali की कुछ महिलाओं ने उनके शोषण होने का भी आरोप लगाया था और इसीलिए शाहजहां शेख की गिरफ्तारी की खबर मिलने पर वहां जश्न मना। महिलाओं ने इस खुशी में वहां होली खेली, एक दूसरे के गाल पर गुलाल मला और वंदे मातरम के नारे लगाए। शाहजहां शेख की गिरफ्तारी की खुशी में इन महिलाओं ने एक दूसरे का मुंह भी मीठा कराया, क्योंकि ईडी की टीम पर हमले के बाद sandeshkhali की महिलाएं ही थीं जिन्होंने शाहजहां शेख के खिलाफ मोर्चा खोला था और उनकी गिरफ्तारी की खबर मिलते ही sandeshkhali में जश्न शुरू हो गया। लेकिन शाहजहां शेख को ईडी को नहीं सौंपे जाने पर सियासत शुरू हो गई। शाहजहां शेख के मामले की जिम्मेदारी सीआईडी को दे दी गई और इस बात पर बीजेपी ने आपत्ति जताई। बीजेपी ने मांग की कि इस मामले की जांच की जिम्मेदारी ईडी को सौंप दी जाए, क्योंकि शाहजहां शेख को ईडी की टीम पर हमले के मामले में गिरफ्तार किया गया।
पश्चिम बंगाल सरकार उन्हें ईडी को क्यों नहीं सौंप दे रही?
बीजेपी ने जैसे ही यह मुद्दा उठाया, TMC का जवाब आ गया।
The court gave the freedom to the police. It took 48 hours.
सियासी खींचतान के बीच TMC ने शाहजहां शेख को पार्टी से 6 साल के लिए सस्पेंड कर दिया। लेकिन इस बीच बीजेपी नेता suvendu adhikari sandeshkhali की आदिवासी समुदाय की महिलाओं से मिलने निकल पड़े। जैसे ही उन्होंने दोबारा sandeshkhali जाने का ऐलान किया, वो पूरा इलाका छावनी में बदल दिया गया।
और चप्पे चप्पे पर पुलिस और सुरक्षा बल के जवान तैनात कर दिए। बीजेपी ने आरोप लगाया कि mamata banerjee की सरकार ने शुभेंदु अधिकारी को रोकने के लिए वहां पुलिस तैनात की, लेकिन शुभेंदु अधिकारी भी पीछे नहीं हटे। वो रामपुर बाजार इलाके में एकदम डटकर खड़े हो गए। अब एक तरफ सुरक्षा बल के जवान थे तो दूसरी तरफ शुभेंदु अधिकारी और उनके समर्थक, दोनों ने अपने कदम पीछे लेने से साफ इनकार कर दिया। इससे हुआ यह कि वहां अचानक काफी तनाव बढ़ गया। कुछ देर मान मनोवल का दौर भी चला, लेकिन शुभेंदु अधिकारी टस से मस तक नहीं हुए। इसके बाद आखिरकार उन्हें नाव की मदद से sandeshkhali तक ले जाने की व्यवस्था की गई। करीब 20-25 जवानों से घिरे शुभेंदु अधिकारी उस नाव पर चढ़े और अपने समर्थकों की तरफ हाथ हिलाते हुए sandeshkhali की तरफ रवाना हो गए, क्योंकि शुभेंदु अधिकारी की मांग थी कि उन्हें शाहजहां शेख की गिरफ्तारी के बाद दोबारा sandeshkhali की महिलाओं से मिलने की इजाजत दी जाए। sandeshkhali की महिलाओं ने आरोप लगाया था कि शाहजहां शेख और उनके समर्थकों ने उनके साथ कई बार ज्यादती की। और इसी बात पर पश्चिम बंगाल में ऐसा बवंडर उठा कि वो शाहजहां शेख की गिरफ्तारी के बाद भी नहीं थमा, क्योंकि शुभेंदु अधिकारी को रोके जाने पर वहां एक बार फिर बवाल हो गया। हालांकि जैसे ही वो sandeshkhali पहुंचे, वहां पहले से मौजूद उनके समर्थकों ने उनका स्वागत किया और उन्हें उन महिलाओं के घर ले गए। sandeshkhali की संकरी गलियों में जब शुभेंदु अधिकारी का काफिला फंसा तो वो कार से उतरकर पैदल ही आगे बढ़ गए। इस दौरान उन्होंने mamata banerjee पर तीखा हमला बोला।
ममता की पुलिस और ममता की सीआईडी और ममता की शाहजहां, उसका फर्क क्या है?
शुभेंदु अधिकारी ने यह ऐलान भी कर दिया कि बीजेपी sandeshkhali की महिलाओं की बहादुरी का सम्मान करेगी।
जो माता वीरांगना ने ये लड़ाई में आगे रही, उसको रिसेप्शन देने का काम भाजपा करेगी।
बीजेपी ने आरोप लगाया कि शाहजहां शेख की गिरफ्तारी के बावजूद कुछ नहीं बदलने वाला, इसीलिए शुभेंदु अधिकारी ने sandeshkhali की महिलाओं का हवाला देते हुए इस केस को सीबीआई को सौंपने की अपील की। और ममता सरकार के खिलाफ प्रदर्शन का यह दौर सिर्फ sandeshkhali तक ही नहीं रहा, बल्कि राज्य के कई हिस्सों में फैल गया। सिलीगुड़ी में तो बीजेपी ने शाहजहां शेख के मुद्दे